भारत की सबसे महंगी फिल्म Adipurush इंडिया सहित सत्तर देशों में रिलीज हो गई है। रामायण पर आधारित इस फिल्म को देखने के लिए लाखों फैन थिएटर में पहुंच रहे हैं। एडवांस टिकट बुकिंग के कारण विंडो टिकट मिलना मुश्किल हो गया है। सभी शोज हाउसफुल जा रहे हैं। थिएटर्स में जय श्री राम के नारे गूंज रहे हैं। लोगों को आदिकाल के महाकाव्य पर आधारित मॉडर्न रामायण पसंद तो आ रही है, लेकिन फिल्म में ढेर सारी कमियां हैं। अगर आप दर्शक के तौर पर फिल्म देखते हैं तो यह आपको इंटरटेन जरूर करती है, लेकिन एज अ क्रिएटर यह फिल्म गलतियों का पुलिंदा बनकर रह जाती है। Adipurush को लेकर पब्लिक रिव्यू सामने आने लगे हैं। सोशल मीडिया में कुछ ऐसे तत्व हैं जो बिना वजह इस फिल्म को क्रिटिसाइज कर रहे हैं। फिल्म में कमियां जरूर है, लेकिन यह बॉलीवुड में बनी अब तक की सभी फिल्मों में से बेस्ट कही जा सकती है। हाँ, ये बात सच है कि Adipurush इससे और अच्छे लेवल में बनाई जा सकती थी। मेकर्स ने जितना पैसा Prabhash की फीस और प्रमोशन में खर्च किया है, उसका इस्तेमाल वीएफएक्स को और स्ट्रॉन्ग बनाने में किया जा सकता था। Adipurush एक डिसेंट फिल्म है जिसका फर्स्ट हाफ आपको रोमांचित करता है और सेकेंड हाफ होते होते ये कुछ समय के लिए अपने लय से हट जाती है। फिर भी ये फिल्म आपका पैसा वसूल कराती है और आपका दिन बना देती है। आप बोर नहीं होंगे। फिल्म के म्यूजिक में कोई भी कमी नहीं है, चाहे वो गाया हुआ रावण का शिव स्रोत हो या जय श्री राम थीम सॉन्ग, सब कुछ परफेक्ट है और पब्लिक को गूज़बम्प देता है। बैकग्राउंड म्यूजिक भी अव्वल दर्जे का है। Adipurush का वीएफएक्स कहीं कहीं अच्छा है और कहीं कहीं बेकार है। मतलब एक वक्त के लिए दर्शक कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहीं वो लो बजट एनिमेटेड फिल्म तो देखने नहीं आ गए। कहने का मतलब ये है कि रावण की सेना तो कार्टून करेक्टर ही लग रही है, चाहे वो बड़ा सा चमगादड़ हो या दानवों की फौज, सब कुछ नकली सा लगता है। लेकिन वानर सेना का वीएफएक्स अच्छा है। इस फिल्म का सबसे बैकड्रॉप इसका वीएफएक्स है, जिसे अच्छा बनाया जा सकता था। फिल्म में एक्शन तगड़ा है, देखने में मजा आता है। अगर वीएफएक्स अच्छे लेवल के होते तो इस फिल्म की दूसरी कमियां को नज़रअंदाज किया जा सकता था। कुछ सीन में एक्शन भी वीएफएक्स ग्लिच का शिकार हुआ है। कुल मिलाकर कहा जाए तो ये फिल्म अच्छा ही है। बाकी आप लोग comment करके बताइएगा कि Adipurush मूवी को आप लोग देखें या फिर नहीं देखें, और अगर देखें तो आप लोगों को ये मूवी कैसी लगी। तो चलिए अब हम आप लोगों से विदा लेना चाहते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन घंटी को प्रेस कर दीजिएगा।